Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है a converging lens of focal length 15 centimetre and a converging mirror of focal length 10 centimetre are placed 50 centimetre apart with the common principal axis. ठीक है, एक converging lens और converging mirror है, उन दोनों के बीच की डिस्टेंस है 50 centimetre. A point source is placed in between the lens and the mirror at a distance of 40 centimeter from the lens. ठीक है, एक point source को क्या कर दिया, mirror और lens के बीच में 40 सेंटीमीटर पे प्लेस कर दिया। ठीक है, lens and mirror at a distance of 40 centimetre from lens. तो find the locations of the two images formed. ठीक है, जो दो इमेजेस बन रही हैं उनकी लोकेशंस आपको क्या करनी है, फाइंड करनी है। ठीक है, तो देखो इस तरह का आपका कुछ सेटअप होगा। एक आपके पास है converging lens, ठीक है, लेट अस से ये converging lens हो गया और यहाँ converging mirror हो गया। ठीक है, ये हो गया converging mirror हो गया। ठीक है, ओके, ठीक है, ओके, ये हो गया आपका। ठीक है, तो ये हो गई इनकी principal axis. अब हमें principal axis बनानी है इनकी, तो this is the principal axis of this. इनके बीच का सेपरेशन जो है वो कितना गिवन है आपको, 50 सेंटीमीटर। तो ये दोनों के बीच की डिस्टेंस है जो वो है 50 सेंटीमीटर। ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है। अब बोला गया है कि इसकी focal length, focal length of lens जो है वो है 15 सेंटीमीटर एंड mirror की focal length जो है वो है एफ एल कितनी है, 10 सेंटीमीटर। तो ये माइनस टेन सेंटीमीटर हो जाएगी क्योंकि converging mirror की जो focal length होती है हमेशा नेगेटिव होती है। ठीक है, अब lens से, lens से 40 सेंटीमीटर अप, ठीक है, 40 सेंटीमीटर दूर एक क्या रखा गया है, ऑब्जेक्ट रखा गया है, यानी कि point source रखा गया है between the lens and the mirror at a distance of 40 centimetre from the lens, यानी कि lens से यहाँ से 40 सेंटीमीटर दूर कहीं यहाँ पे ये डिस्टेंस मान लेते हैं 40 है। ठीक है, तो ये डिस्टेंस कितनी हो गई, 10 हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे आपका point source रखा हुआ है। ठीक है, अब क्या बोला गया है कि इस point source से जो इमेजेस बनेंगी उसके बारे में आप बात करो कि दो इमेजेस बनेंगी उसका लोकेशन बताओ। तो देखो पहली इमेज तो वो बनेगी जो डायरेक्ट यहाँ से इसके थ्रू ट्रांसमिट होके जाएगी, दूसरी इमेज बनेगी जो mirror से होगी पहले रिफ्लेक्ट, फिर यहाँ से होगी ट्रांसमिट। ठीक है, तो समझ में आ गया दो इमेज कैसे कैसे बनेगी। अब उन दोनों इमेजेस की हम क्या कर लेते हैं, लोकेशन फाइंड कर लेते हैं। ठीक है, लोकेशन फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, पहले यहाँ पे इसको ठीक से ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, ये mirror हो गया। ओके, तो लिखूँगा मैं फर्स्ट इमेज। पहली इमेज जो बनेगी वो कैसे बनेगी, वो इमेज मैं बनाऊँगा ट्रांसमिशन थ्रू लेंस, ठीक है, ट्रांसमिशन थ्रू लेंस, लेंस के थ्रू जो ट्रांसमिट होके जाएगी वो डायरेक्ट इमेज उसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखो लेंस के थ्रू जो जाएगी उसके लिए यू क्या हो गया, यू हो गया, मान लो कि यहाँ से निकल रहा है तो यू हो गया 40 माइनस का, ठीक है। इधर की लेंस के लिए मैं इधर की साइड में नेगेटिव मान रहा हूँ और इधर की साइड में पॉजिटिव मान रहा हूँ। जिधर जाए काम की रेज वहाँ पॉजिटिव, यहाँ से काम की रेज इस डायरेक्शन में जाएँगी तो इस डायरेक्शन में पॉजिटिव, ठीक है। तो माइनस फोर्टी हो गया यू की वैल्यू। focal length गिवन है मुझे 15 सेंटीमीटर। तो लेंस फॉर्मूला क्या होता है, one upon F is equals to one upon V minus one upon U, ठीक है। या मैं यहाँ से लिख सकता हूँ वन अपॉन वी जो होगा one upon F plus one upon U होगा, या और सिंप्लीफाई करके इसको लिख सकते हैं कि v की value direct F U upon U plus F होगा, ठीक है। अब साइन के साथ रख देते हैं 15 into minus forty divided by value क्या है माइनस फोर्टी, एफ की वैल्यू 15, ठीक है। तो ये आ गया 15 इंटू फोर्टी, ठीक है, माइनस साइन लगाया, डिवाइडेड बाय माइनस का ट्वेंटी फाइव, ठीक है, क्योंकि देखो फिफ्टीन माइनस करेंगे माइनस फोर्टी में से तो ट्वेंटी फाइव आएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। यहाँ पे आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हो फाइव से फाइव टाइम और इसको एट टाइम्स और इसको कर सकते हो अगेन थ्री टाइम्स, तो ये आ गया ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो जो पहली इमेज बनेगी वो आ रही है पॉजिटिव, यानी कि लेंस से इधर बनेगी 24 सेंटीमीटर पे कहीं पहली इमेज, ठीक है। तो पहली इमेज तो बनेगी 24 सेंटीमीटर पे। अब दूसरी इमेज के लिए मैं अगर बात करूँ, ठीक है, तो दूसरी इमेज कैसे बनेगी, पहले पहले जो है मिरर से रिफ्लेक्ट होगी और उसके बाद ट्रांसमिट होगी किससे, इस लेंस से, और फिर फाइनल इमेज बनेगी, ठीक है। जो मिरर से रिफ्लेक्शन के बाद इमेज बनेगी वो इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी। अब देखो ये तो फोक, ये तो जो ऑब्जेक्ट है वो मिरर से 10 सेंटीमीटर दूरी पर रखा है, और 10 सेंटीमीटर का मतलब क्या है, ये तो focal length पे रखा हुआ है, ठीक है। focal length पे रखा हुआ है तो ऑब्वियसली जो रेस जाएँगी वो कहाँ जाएँगी, पैरेलल हो जाएँगी, पैरेलल हो जाएँगी। तो इसका मतलब क्या है कि मिरर से जो इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी, इन्फिनिटी पे बनेगी, ठीक है। तो image from mirror, image from mirror कहाँ फॉर्म होगी, इन्फिनिटी पे फॉर्म होगी, ठीक है। कहाँ फॉर्म होगी, इन्फिनिटी पे फॉर्म होगी। अब ये इमेज जो है ये क्या करेगी, लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, ठीक है। This image will act as object for lens, will act as object for lens, ठीक है। अब ये लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, तो इसका मतलब u कितना हो गया भाई, इनफाइनाइट हो गया u की वैल्यू लेंस के लिए, और v की वैल्यू फाइंड करनी है तो v की वैल्यू लिखेंगे भाई हम यहाँ से सीधा सीधा वन अपॉन एफ होता है one upon v minus one upon u, तो वन अपॉन वी की वैल्यू होगी जो वो होगी one upon F plus one upon U, ठीक है। तो यहाँ से रखते हैं वन अपॉन वी Is equals to one upon focal length of lens कितनी है? 15 सेंटीमीटर, तो ये रखेंगे 15 सेंटीमीटर में प्लस वन अपॉन इनफाइनाइट, ये टर्म हो गई जीरो, तो v की वैल्यू आ गई 15 सेंटीमीटर, यानी कि v के फोकस पे बनेगी आखिरी इमेज। ठीक है, लेंस के फोकस पे बनेगी आखिरी इमेज।